हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज है yam dwitiya, इसे हम भ्रात द्वितीया भी कहते हैं, bhaiya dooj भी कहते हैं। आज का बहुत ही प्यारा दिन है, परम पुनीत पवित्र रिश्ते को निभाने का दिन है। आज बहन और भाई के बहुत प्यारे बंधन का दिन है। आज हमें क्या करना चाहिए, आइए सारी जानकारी आपको देते हैं। पहले आज का हम पंचांग देख लेते हैं। 6 नवंबर सन 2021 दिन शनिवार, कार्तिक माह शुक्ल पक्ष संवत 2078, तिथि द्वितीया, नक्षत्र अनुराधा, राहु काल 9 से 10:30, दिशा शूल पूर्व दिशा। आज yam dwitiya पर ध्यान रखना, शाम के समय चौमुखा दीपक अपने मुख्य दरवाजे के बाहर यम के निमित्त जलाया जाता है, ताकि यम की यातना किसी भी घर में ना हो, कोई अनहोनी किसी घर में न हो। आज ये 5 दिवसीय पंच पर्व भी पूर्ण हो जाएगा। अगले वर्ष ध्यान रखना मेरे सभी साधकों, फिर 5 दिन के लिए ये दीप जलाना। और आज का जो मुख्य समय है वो बहुत ही विषाक्त हो गया है, उसमें रिश्तों की मान्यताएं बहुत फीकी पड़ गई हैं। तो मेरे साधकों, जहाँ जहाँ हमें रिश्ते अच्छे हमारे बन सकें उन्हें बनाने का प्रयास करना चाहिए। आज मुट्ठी भर रिश्ते ही रह गए हैं, बाकी तो रिश्ते नातों की कोई जगह, कोई अहमियत उतनी अब नज़र नहीं आती। बस इतना ध्यान रखना, हमारे ऋषियों ने हजारों वर्ष पूर्व इतना मीठा चिंतन किया कि आज यदि वो चिंतन उनका ना होता तो आज जो विषाक्त समय है, विषैला समय है, मनमुटाव का समय है, संदेह और भ्रम का समय है, तो आज तो रिश्ते बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। हमारे ऋषि धन्य हैं और हम धन्य हैं कि हमने भारतवर्ष में जन्म लिया। हमारे ऋषियों ने इतने सुंदर सुंदर पर्व हमें दिए कि कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में हम उनमें बंध जाते हैं और रिश्ते भी हमारे प्रगाढ़ हो जाते हैं। आज भाई बहन के प्रेम का दिवस है। एक छोटी सी प्रसंग मैं आपको सुनाता हूँ। सूर्य की पत्नी का नाम है छाया। छाया के गर्भ से यमराज ने जन्म लिया और यमुना जी ने जन्म लिया, यानी कि यमराज और यमुना जी भाई बहन हैं।
तो बहुत लंबे समय से बहन का मन था कि यमराज भाई मेरे घर आएँ, मैं उनका आतिथ्य सत्कार करूं। अब यमराज अपने कार्य में हमेशा बिजी रहे और यमराज हमेशा सोचते भी थे कि क्या कहेगा कि मैं किसी के घर जाऊं, क्योंकि यमराज को बुलाने से हर व्यक्ति डरता है। लेकिन जहाँ रिश्ते पवित्र हों, जहाँ रिश्तों की प्रगाढ़ डोरी बंधी हो, वहाँ किसी भी प्रकार की अनहोनी घटना नहीं घट सकती। यमराज ने प्रतिज्ञा दी, वचन दिया कि बहन मैं आपके घर जरूर आऊँगा। तो वो दिन कौन सा था? वो दिन आज का ही था कि जब यमराज नहा धो करके, सुंदर वस्त्र पहन करके, है ना भाई, कहने का भाव है ये प्रसंग का, अपनी बहन के घर पहुंचे। बहन ने बहुत सुंदर से आतिथ्य सत्कार किया, मस्तक पर अपने भाई के तिलक लगाया और गोला उन्हें द्रव्य में दिया। और जो बहन अपनी तरफ से भाई को बधाई शुभकामनाएं बहन देती है, माँ का रूप बहन होती है भाई के लिए। भाई द्रवित हुए और यम ने कहा कि हे बहन, मैं आपके इस आतिथ्य सत्कार से और आपके प्रेम से मैं सुराबोर हो चुका हूँ, मैं बहुत प्रसन्न हूँ। मेरी लाडली बहन, मांगो मुझसे क्या मांगना चाहती हो। अब बहन का मन देखिए, बहन ने क्या मांगा? ना बहन ने धन मांगा, ना बहन ने बंगला मांगा, ना बहन ने गाड़ी मांगी। बहन ने कहा कि भाई बस मुझे इतना सा आज वचन दे दीजिए कि आज के दिन, यानी कि कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष के द्वितीया के दिन, जो भाई बहुत प्रेम से बहन के घर आए और बहन उसको मस्तक पर तिलक लगाए, उस भाई की आयु लंबी हो। क्या बात है, क्या वर मांग रही है बहनें, देखो साहब, प्रेम देखो। उस भाई की आयु बहुत लंबी हो, उस भाई को जीवन में कोई कष्ट ना आए। कोई भी बहन ऐसा करती है। और किसी भी घर में जहां आज के दिन बहन भाई का इस प्रकार का प्रेम रहे, उस घर में कोई अनहोनी घटना ना घटे। कैसा वर! उल्टा देखा जाए तो यम के लिए वर मांग रही है बहन कि मेरा भाई दीर्घायु रहे, सब अच्छा रहे। हालांकि यम तो यम है। तथास्तु कहा और बहन के लिए जो द्रव्य बन पड़ा वो भाई ने उन्हें दिया और आ गए। तो कहने का भाव, आज के दिन ध्यान रखना, आप बहन आपकी दूर रहती हैं, आप जा नहीं पाते हैं, तो कम से कम सबकी जेब में मोबाइल है, फ़ोन है, सारी सुविधाएं हैं। अपनी बहन को फ़ोन पर ही आप राम राम जी कर लेना, नमस्ते कर लेना, कहीं घरों में रिश्तों में दरार हो जाती है, बहन भाई बोलते नहीं हैं, तो ऐसा ना करना। आप भी उसी कोख से पैदा हुए जिस कोख से आपकी बहन पैदा हुई है, आपकी लाडली बहन है, वही बहन है जिनकी बचपन में आप नाक खींच दिया करते थे, वही बहन है जो बचपन में आपके कान खींच दिया करती थी, आपके कांधे पर चढ़ जाती थी, है ना, तो वही बहन है। तो इसीलिए बहन का दिल बहुत बड़ा होता है। आपके पास वही माता पिता है, घर भी वही है, शहर भी वही है, सब कुछ वही है। इत्तफाक से बदल जाए वो बात अलग है, लेकिन बहन तो सब कुछ छोड़ करके पराए आंगन की शोभा बन गई है। इसलिए बहन जो होती है वो एक कुल को नहीं, कई कुलों को आनंदित करती है। तो आप छोटे बड़े का चक्कर मत समझना, बहुत अच्छे से अपनी बहन के घर जाना और जो आपसे बन पड़े वो आप करना। और नहीं जा सकते हैं तो मुंह फुला करके मत बैठना, फ़ोन कर लेना, है ना। हम वैसे भी तो इतने सारे गप्पे शप्पे मारते हैं यार दोस्तों से, वो तो आपकी बहन है साहब, तो ऐसा नहीं करना। और हम बहन जी के लिए भी कह देते हैं, भाई आपको लगता है आपका भाई ज़्यादा ही आपसे बात नहीं कर पा रहा है, जो भी है, तो बहनों आप भी ऐसा मन में मत रखना, आप भी फ़ोन कर लेना, है ना। भाई आपका हृदय तो माँ की तरह होता है, बहन माँ के तुल्य होती है। जो आशीर्वाद माँ के कलेजे से निकलता है भाई के लिए, पुत्र के लिए, वही बहन के दिल से निकलता है अपने भाई के लिए, है ना। तो इसलिए रिश्तों को मधुर बनाना है। और कितना लोग हमारे इन तीज त्योहारों पर ऐसी मजाक बना देते हैं, तो देखो क्या ऐसा कहीं होता है? क्या ऐसा किसी धर्म में है कि दिन फिक्स किए जाएं कि बहन भाई का प्यार ऐसा हो, रक्षाबंधन हो तो ऐसा हो? तो ये बेमिसाल धर्म है, इसका कोई शानी नहीं है, कोई जोड़ नहीं है, कोई मुकाबला नहीं कर सकता, कोई संस्कृति इस संस्कृति का मुकाबला नहीं कर सकती। इसलिए बेवकूफ़ लोगों की बातों में ना आए, फूहड़ लोगों की बातों में ना आए, अपने तीज त्योहारों को अच्छे से मनाइएगा, अच्छे से अपने बालकों को शिक्षा दीजिएगा। क्या गलत हमारे ऋषियों ने हमें संदेश दिया कि आज के दिन बहन भाई अपनी बहन के घर जाए? क्या बुरी बात है ये? क्या रिश्तों को प्रगाढ़ बनाना बुरी बात है? क्या एक दूसरे के लिए आशीर्वाद देना, एक दूसरे की शुभकामना बांटना क्या बुरी बात है? क्या ये, क्या इस प्रकार के पर्व हम ना मनाएं? समझ गए? तो बहुत बड़ी शिक्षा भी आज के पर्व से हमें प्राप्त होती है कि आज का पर्व रिश्तों को मधुर बनाता है, आज का पर्व भाई बहनों के लिए शुभकामना प्रदान कराता है। तो बहुत अच्छे से सब कुछ रखना। और बाकी देखो, ये तो जीवन है, इस जीवन का कोई ठिकाना नहीं है, कब किसके जीवन का अंत हो जाए और कब रिश्तों की डोर टूट जाए। इसलिए बहुत अच्छे से सब कुछ करना, बस ज़्यादा ना कहते हुए आइए उस प्रांबा महाशक्ति से, देवी माता से प्रार्थना करें कि हे भगवती, सबके घर में विचरण करना, सभी के घर में अपना वास बनाना, सभी को निर्भय करना, सभी को शक्ति प्रदान करना और सभी को सामर्थ्यवान बनाना। आइए भगवती की प्रार्थना करें।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरा स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी बापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमास्य पाददशकां सेवे महाकालिकां यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, देवी माँ का आशीर्वाद हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। तो बहुत अच्छा सा आज का हमारा ये पर्व है, इसे मधुरता के साथ निभाना, बस यही मेरा आज का संदेश था। कल रविवार है। अब ज्योतिष विद्यार्थी भी इंतजार करते हैं क्योंकि ज्योतिष की बातें नहीं हुई, बहुत सारी बातें नहीं हुई, तो वो हम प्रारंभ करेंगे।
जिन जिन साधकों की जन्म पत्रिकाएँ, कुंडलियाँ या और बहुत सारी चीज़ें जो हमारे संस्थान से दीपावली में किसी ने यंत्र बनवाए हैं विशेष प्रकार के, तो किसी ने अपने रुद्राक्षों का पूजन कराया है, तो वो स्टेप बाय स्टेप हम सबको भेजना प्रारंभ करेंगे। बस मेरा तो आपसे यही कहना है कि इस प्रकार के जो भी हमारे कार्यक्रम होते हैं उन्हें अधिक से अधिक लोगों तक बताया करें, शेयर किया करें, ताकि अपने धर्म ज्ञान की गंगा कल कल करती हुई हर आंगन में पहुँचे, हर व्यक्ति के कानों तक ये सारी बातें पहुँचे। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, दीर्घायु हों। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
जी, मेरा नाम रवि कुमार सिंह है। मैं छत्तीसगढ़ रायपुर से हूँ। मैं गुरु दीक्षा भी लिया हूँ। इनके बताए मार्ग पर चलने की प्रयास तो पहले से भी कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा। और मेरा लोगों से यही कहना है कि इनके बताए मार्ग पर चलें। ऐसा इसलिए कि सच के मार्ग पर चलने वाले बहुत कम लोग मिलते हैं। ये सिर्फ कहते हैं भगवान से जुड़ो और साधना करो, और भगवान से बड़ी शक्ति तो कोई नहीं है। गुरु, गुरु के बाद भगवान, गुरु, माता पिता और भगवान, ये तीन चीज़ को अगर हम लोग अपना लें अपने जीवन में तो फिर नहीं लगता है कि हमें किसी की ज़रूरत पड़े। हमारे लिए तो बस अब जो भी हैं सो गुरु जी ही हैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।